दोस्तों आज अपन डिस्कशन करेंगे सूर वंश के जो सूर वंश कुछ समय के लिए हुमायूं जब कमजोर पड़ा था तो सूर वंश का भी शासन आया था। SHER SHAH SURI जो थे इसके मैन थे जिन्होंने सूर वंश का शासन लाए थे, बिहार के राजा थे। तो इस प्रकार सूर वंश कुछ समय के लिए यानी पंद्रह वर्ष के लिए दिल्ली की गद्दी पर जरूर आया था, तो उसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। SHER SHAH SURI भारत में द्वितीय अफगान वंश का संस्थापक था। प्रथम अफगान वंश तो हुआ ही था लोधी वंश, और सेकंड अफगान वंश जो सूरी वंश था उसके SHER SHAH SURI थे जो संस्थापक थे। शेरशाह ने जो कार्य किए उसके आधार पर न केवल साम्राज्य निर्माता बल्कि उसे अकबर का अग्रगामी भी कहा जाता है कि भाई अकबर है ना, उन्हीं को देख के सीखा था, यानी अकबर का अग्रगामी उन्हें कहा जाता है शेरशाह को। इसके बचपन का नाम फरीद था, मतलब बचपन का नाम शेरशाह नहीं था एक्चुअली में फरीद था। जन्म चौदह सौ बहत्तर ईस्वी में बजबारा और नारनौल में हुआ था। बजबारा या नारनौल में इनका जन्म हुआ था, वो कंफ्यूजन है। इनके पिता का नाम हसन था, हसन पिता का नाम था, खुद का नाम फरीद था, यानी शेर खान नाम से तो यहाँ पे कोई रिलेशन नहीं लग रहा, पर बाद में दिया गया इनको ये उपाधि दी गई। आगे देखते हैं, आगे है इसमें चौदह सौ चौरानवे में सिकंदर लोदी ने जलाल खां को जौनपुर के फौजदार के पद पर नियुक्त किया। यानी चौदह सौ चौरानवे में सिकंदर लोदी जो था उस समय राजा था, उसने जलाल खान को जौनपुर का फौजदार पद नियुक्त किया था। चौदह सौ चौरानवे में फरीद के पिता से नाराज होकर जौनपुर आया। फरीद पिता से नाराज हो गया था। फरीद इसलिए नाराज हो गया था क्योंकि फरीद उनकी दूसरी पत्नी की, पहली पत्नी की संतान था, उन्होंने दूसरी शादी कर ली थी, तो इस वजह से फरीद काफ़ी नाराज़ था उनसे, और नाराज़ होकर वो जौनपुर आ गया था और पिता से हमेशा दूर ही रहा था। और यहाँ इसने शिक्षा प्राप्त की, तो एक तरीके से बचपन से ही इसके मन में वो जो लड़ने का एक जज्बा भरा हुआ था। उन चौदह सौ चौरानवे की बात है ये। पंद्रह सौ बीस में हसन की मृत्यु के बाद यह अपनी पिता की गद्दी का मालिक हो गया, यानी हसन की मृत्यु के बाद पंद्रह सौ बीस में ये भी काफ़ी समझदार हो गए, बड़े हो गए, तो ये अपने पिता की गद्दी के भी मालिक हो गए। बाहर खां जो कि महमूद शाह के साथ एक शिकार यात्रा में इसने एक शेर का वध किया था, यानी ये बाहर खां या महमूद शाह जो थे उनके साथ एक शिकार यात्रा पे गए थे। उस शिकार यात्रा पे इन्होंने एक शेर का वध कर दिया था तलवार के एक ही वार से, इसलिए इससे इसने शेर खां की उपाधि धारण की। मतलब शेर खां की उपाधि इसलिए धारण की, नाम तो फरीद था लेकिन उन्होंने शेर का वध कर दिया था, उस वजह से उनको ये उपाधि दी गई थी। उस समय सब शेर खान शेर खान बोलने लग गए इनको। लोहानी सरदारों के षड्यंत्र के कारण इसे बिहार छोड़ना पड़ा। लोहानी जो सरदार थे उन्होंने षड्यंत्र किया तो इसको बिहार भी छोड़ना पड़ा और ये बाबर की सेना में शामिल हो गया। बाबर की जो सेना थी उसमें भी ये शामिल थे। और चंदेरी के युद्ध में इसने बाबर की तरफ से युद्ध किया था। चंदेरी का जो युद्ध हुआ था बहुत भयंकर भीषण युद्ध हुआ था। बाबर की तरफ से फरीद खान ने उस युद्ध में भाग लिया था। पंद्रह सौ उनचालीस पंद्रह सौ उनचालीस में इसने चौसा के युद्ध में हुमायूं को पराजित कर शेरशाह की उपाधि धारण की। पंद्रह सौ उनचालीस में इसने हुमायूं को युद्ध में बीट किया था, हराया था और उसने शेरशाह की उपाधि वहां से धारण की थी। आगे देखते हैं, पंद्रह सौ चालीस में इसने कन्नौज के युद्ध में हुमायूं को पराजित कर भारत का सुल्तान बन गया। पंद्रह सौ उनचालीस में युद्ध हराया, फिर पंद्रह सौ चालीस में भी युद्ध हराया और भारत के सुल्तान बन गया था। क्योंकि भारत का अगर किसी को उस समय सुल्तान बनना था तो उसको जो दिल्ली और आगरा की गद्दी पे जो बैठने वाला होता था उसको हराना जरूर जरूरी होता था, तो हुमायूं को हरा दिया तो ये बन गए।
शेरशाह सुल्तान बनने से पहले पंद्रह सौ उनतीस में बंगाल के शासक नुसरत शाह को पराजित कर हजरत आला की उपाधि धारण की। मतलब शेरशाह ने पंद्रह सौ उनतीस में बंगाल के जो शासक थे नुसरत शाह, उनको पराजित कर हजरत आला की उपाधि भी उन्होंने वहाँ पे धारण की थी। पंद्रह सौ चालीस, पंद्रह सौ चालीस में कन्नौज के युद्ध में हुमायूं को पराजित कर सुल्तान की उपाधि धारण की। तो हमें याद रखना है, हुमायूं को हराया था कन्नौज के युद्ध में, उस समय सुल्तान की उपाधि धारण की थी और हजरत आला की उपाधि धारण की थी नुसरत शाह जो बंगाल के शासक थे उनको हराने के बाद। बंगाल विद्रोह का दमन पंद्रह सौ इकतालीस में बंगाल के गवर्नर खिज्र खान ने पंद्रह सौ इकतालीस में विरोध कर दिया, तो खिज्र खान का विरोध हो गया तो उसको भी दबाना जरूरी था। इसने अब बंगाल को उन्नीस सरकारों में बांट दिया और प्रत्येक सरकार में एक सिकदारे सिक्का, सिकदारान की नियुक्ति की जो सुल्तान के सीधे नियंत्रण में थे। तो सिकदारे सिक, सिकदारान की नियुक्ति की जो सरकार के सीधे नियंत्रण में थे। मालवा विजय, मालवा विजय का देखते हैं पंद्रह सौ बयालीस में। इस समय यहाँ मल्लू खां यानी कादिर शाह शासक था, मल्लू खां शासक था कादिर शाह। इसने अपनी राजधानी उज्जैनी में शेर शाह का स्वागत किया और मालवा राज्य शेर शाह को सौंप दिया। शेर शाह का स्वागत किया, भाई आप यहाँ के सुल्तान हो और अब आप उज्जैन हमारी जो राजधानी है और हमारा जो मालव, मालवा रीजन है वो भी हम आपको सौंपते हैं, बिना युद्ध किए ही इसने सौंप दिया था शेर, शेर शाह को। आगे देखते हैं, अगली विजय जो प्रमुख विजय मानी जा सकती है वो है रायसेन विजय। रायसेन विजय हुई थी पंद्रह सौ तैंतालीस में। यहाँ का राजा पूरणमल चौहान था। शेर शाह ने रायसेन के दुर्ग को चालाकी एवं धोखे से विजित किया, जो इसके जीवन में कलंक है, मतलब एक जीवन में कलंक है कि भाई इतना बहादुर होते हुए उसको दुर्ग को धोखे से अपने अंडर में लेना पड़ा था। रायसेन विजय कहा जाता है ये, ये तैंतालीस का इसका अभियान था। फिर है मारवाड़ विजय। यहाँ का शासक मालदेव था। यह राजपूतों के शौर्य से इतना प्रभावित हुआ कि इसने कहा था मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान की, हिंदुस्तान को प्राय खो चुका था। मतलब राजपूतों का शौर्य इसने देखा ना, मालदेव की जो सेना थी उसका शौर्य इसने जो मैदान में देखा था, तो मारवाड़ विजय तो हो गया था, पर इसने जो देखा ना तो उस वजह से इसको खुद को बोलना पड़ा कि मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान को प्राय खो चुका होता। तो इतनी बहादुरी से इस युद्ध में लड़े थे मारवाड़ वाले। कलिंजर का अभियान ये पंद्रह सौ चौवालीस में था। यहाँ का शासक कीर्ति सिंह था। कलिंजर का घेरा, घेरा लगभग सात महीने तक पड़ा रहा, सात महीने तक घेरा डाले हुए रखा उसने, क्योंकि उसको इस किले को जीतने की मन में थी। जब किले को विजित नहीं कर सका तब शेर शाह ने मई पंद्रह सौ पैंतालीस में किले की दीवार को गोला बारूद से उड़ा देने की आज्ञा दी। जब उसने विजित नहीं कर पाया तो उसने कहा कि चलो एक काम करते हैं, इसकी दीवारों को उड़वा देते हैं पंद्रह सौ पैंतालीस के अंदर। तो आगे देखते हैं, उड़वा देने के ही दौरान युद्ध सामग्री में आग लगने से शेरशाह गंभीर रूप से घायल हो गया और उसकी मृत्यु हो गई। लेकिन मरने से पहले इसे किले को जीतने का समाचार प्राप्त हो गया था। मतलब वो बीमार, मतलब पूरी तरीके से वो एक तरीके से घायल हो गया था, पर वो मरा था उससे पहले पहले उसे ये समाचार हो गया था कि हम किला जीत चुके हैं। अब देखते हैं भू राजस्व व्यवस्था, जिसके लिए SHER SHAH SURI को अग्रगामी माना जाता है अकबर का। भू राजस्व व्यवस्था सर्वप्रथम शेरशाह ने गज सिकंदरी के माध्यम से भूमि का नाप कराई और कृषि योग्य भूमि को तीन श्रेणियों में बांटा। तो गज सिकंदरी इन्होंने नाप करवाई थी और उसमें तीन श्रेणियां कौन सी थी भूमि की, एक तो उत्तम श्रेणी, एक मध्यम श्रेणी और एक निम्न श्रेणी, यानी तीन श्रेणियों में डिवाइड किया था कि भाई इस जमीन कौन सी है, ये उत्तम श्रेणी की है, मध्यम की है या फिर निम्न श्रेणी की है। तीनों का औसत उपज मिलाकर एक बटावा तीन भाग भू राजस्व निर्धारित किया था, यानी तीसरा हिस्सा राज्य जो है उसके राजा के पास जाएगा। इस व्यवस्था को जाब्ती प्रणाली, ये जो जाब्ती प्रणाली नाम से जाना जाता था, उस समय जाब्ती प्रणाली बोलते थे। भू राजस्व के अतिरिक्त किसानों से दो अन्य कर वसूल किए जाते थे। देखते हैं दोनों कर कौन से हैं।
एक तो है जरीबाना। जरीबाना जो है वो कर, यह भूमि के नाम से लिया जाने वाला कर था जो उपज का ढाई प्रतिशत था। उपज का ढाई प्रतिशत भूमि कर के नाम से जरीबाना लिया जाता था। और भी देखते हैं और क्या क्या है। शेरशाह के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें हैं। एक और है इसमें महासिलाना। महासिलाना देखते हैं। यह कर वसूली के लिए आ, कर वसूली के लिए लिया जाता था जो उपज का पाँच परसेंट उपज का पाँच परसेंट था। इसने किसानों को भूमि का स्वामी बनाया और किसानों को पट्टा दिया और किसानों से आ, इसने कबूलियत यानी स्वीकृति पत्र प्राप्त किया। तो एक तरीके से पट्टा बनाने की प्रथा इसकी शुरू की हुई है। और पाँच परसेंट ये जो मसीलाना है ये भी है भूमि के स्वामी को देना पड़ता था और किसानों को स्वीकृति पत्र भी बनाना पड़ता था। तो इस तरह के जो आज हम सुनते हैं वो उस समय जमाने में लगे हुए थे। इसने अपने सड़कों का निर्माण कराया। इसमें सबसे प्रमुख थी बंगाल के सोनार गांव से लेकर पंजाब के अटक तक, यानी बंगाल के सोनार गांव से लेकर पंजाब के अटक तक इसने सड़क बनाई थी। इसे सड़क के आजम के नाम से भी जाना जाता, यानी ऑलमोस्ट ऐसे मान लो पूरे इंडिया को क्रॉस करने वाली एक सड़क का निर्माण इसने करवाया था। ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण शेरशाह सूरी ने करवाया था। मुद्रा देखते हैं। शेरशाह ने पुराने सिक्कों को बंद करके सोने, चांदी और तांबे के नए सिक्के उसने चलवाए थे। इसने सर्वप्रथम चांदी का रुपया चलाया था, यानी रुपया चलाने का श्रेय इसको जाता है, और तांबे का दाम इसने भी चलाया था। तांबे में दाम इसने चलाया था और चांदी में रुपया इसने चलाया था। आगे देखते हैं। रुपए और दाम में एक चौंसठ का अनुपात था, यानी एक और चौंसठ का अनुपात था इनमें, दाम उससे चौंसठ गुना छोटा था। शेरशाह ने पटना नगर की स्थापना की। पटना नगर की मेनली स्थापना, वैसे इसको पाटलिपुत्र बोला जाता था और उसी के पास पटना नगर की स्थापना शेरशाह द्वारा की हुई है। इस, इसने सहसाराम में अपने लिए मकबरे का निर्माण कराया जो कि एक कृत्रिम झील के मध्य स्थित था। इसने पहले ही बता दिया भाई सहसाराम में एक कृत्रिम मकबरा कि मैं मर जाऊं तो वहीं पे मेरे को दफनाना है, और एक झील है उसके बीच में ये मकबरा था सहसाराम में। काफ़ी टूरिस्ट प्लेस है, लोग देखने भी जाते हैं इसको। शेरशाह द्वारा लिया जाने वाला कर देखो, खिराज लेता था वो भूमि का एक बटे हुए तीन लेता था, जरीबाना लेता था ढाई परसेंट लेता था भूमि नाप का, और महासिलाना लेता था जो कि पाँच परसेंट था रघु राजस्व अधिकारियों द्वारा उपज का। उसके बाद है शेरशाह द्वारा बनाई गई सड़कें, सड़क आजम, तो ये देखते हैं यह सड़क बंगाल के सोनार गांव से लेकर पंजाब के अटक तक जाती थी, लगभग पंद्रह सौ मील लंबी थी। पंद्रह सौ मील सड़क का निर्माण उस समय इसने करवाया था। आगरा से बुरहानपुर तक जाती थी, आगरा से बुरहानपुर तक की सड़क का निर्माण करवाया था। आगरा से चित्तौड़ तक जाती थी उस सड़क का भी निर्माण कराया, और लाहौर से मुल्तान तक जाती थी उस सड़क का भी निर्माण उस समय उसने करवाया था। ये उसकी उपलब्धियां एक तरीके से कही जा सकती है। अब शेरशाह द्वारा, शेरशाह द्वारा चलाए गए सिक्के देखते हैं। शेरशाह ने अपने सिक्कों पर फारसी भाषा के साथ साथ देवनागरी में भी लेख लिखवाए, मतलब फारसी भाषा में भी लेख लिखवाए और देवनागरी में भी उसने लेख लिखवाए। रुपया ये चांदी का सिक्का था, मतलब उस समय रुपये को मतलब चांदी के सिक्के था। रुपये का प्रचलन सर्वप्रथम शेरशाह ने ही करवाया था। तो शेरशाह के बारे में जानने लायक पॉइंट बहुत सारे हैं। अशरफ यह सोने का सिक्का था। अशरफ जो था वो सोने के सिक्कों को बोला जाता था, दाम जो था वो तां-, तांबे के सिक्के को उस समय बोला जाता था। तो ये एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन है, अ, शेरशाह सूरी के जीवन के बारे में। I hope आपको बहुत अच्छा समझ में आया होगा, और इसी के साथ हम अपना लेक्चर समाप्त करते हैं, और अगला जो हमारा लेक्चर होगा वो अकबर के बारे में होगा। धन्यवाद।